TinaDutta इन दिनों BiggBoss16 में नजर आ रही हैं, जहां उनकी शालीन भानोट संग नजदीकियों के कारण वो चर्चा में है। लेकिन इससे पहले वो एक ऐसे शख्स के साथ 5 साल रिलेशन में रह चुकी है जो उन्हें बुरी तरह मारता पीटता था, जिसके बारे में खुद TinaDutta ने बताया था। एक इंटरव्यू में टीना ने बताया था कि उनका बाॅयफ्रेंड उनसे मारपीट करता था और ये एक टॉक्सिक रिलेशनशिप था। वो इंडस्ट्री से नहीं था और मैं उसके साथ 5 साल तक रिलेशनशिप में रही थी। हम एक कॉमन फ्रेंड के जरिए मिले थे, लेकिन मैंने इस रिश्ते को खत्म करने का फैसला किया क्योंकि वो बहुत फिजिकली और वर्बली उत्पीड़न कर रहा था। उनका बाॅयफ्रेंड उन्हें परेशान करता था। वो इतना सख्त इंसान था कि उन पर हाथ उठाने से पहले एक बार भी नहीं सोचता था। टीना ने कहा था, वो मेरे दोस्त के सामने भी मुझे पीटता था। मैं इस हद तक टूट गई थी कि अपने पर से विश्वास ही खत्म हो गया था। मैं कभी भी अपने रिश्ते को सार्वजनिक नहीं करना चाहती थी, लेकिन मुझे लगता है कि अब बोलने का समय आ गया है। मैं काफ़ी वक्त तक अपने रिश्ते को बचाने की कोशिश करती रही। वो खामोश रही, पर जब चीज़ें बर्दाश्त से बाहर होने लगी तो बोलने का फैसला लिया। TinaDutta आज लग्जरी लाइफस्टाइल की मालकिन है, लेकिन एक दौर ऐसा भी था जब एक्ट्रेस के पास ऑडिशन देने जाने के पैसे नहीं थे। इस बारे में खुद एक्ट्रेस ने बताया था, जब वो 8वीं और 9वीं क्लास में थी तब उन्हें एक्टिंग प्रोजेक्ट्स मिले थे, लेकिन उनके परिवार के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो उन्हें कोलकाता से मुंबई भेज सके। पैसों की तंगी के कारण वो उस समय ऑडिशन नहीं देने जा पाई। वो एक सिंपल मिडिल क्लास फैमिली से आती हैं और एक समय था जब उनका परिवार इंटरनेट कनेक्शन के लिए भी तरस जाता था। उस समय ईमेल के जरिए भी ऑडिशन भेजे जाते थे। इंडस्ट्री में काम करने को लेकर TinaDutta ने कहा था कि एक्टर्स के शूट्स इतने लंबे होते हैं कि उनका सारा स्केड्यूल खराब हो जाता है। शायद महीने में उन्हें कोई छुट्टी भी मिलती हो। शूटिंग में ही उनका सारा समय बीत जाता है, खुद के लिए ब्रेक नहीं, बस काम और काम। परिवार को मिलने के लिए भी समय नहीं निकाल पाते। रिपोर्ट्स की माने तो TinaDutta बिग बॉस में हर हफ्ते के करीब 8 लाख रुपए बतौर फीस ले रही हैं।
Nari से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।